Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे फोर क्वेश्चंस 13, 14, 15, 16 जो पूछे गए हैं CHS entrance exam में 2019 में। ओके, तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि if 4 to the power x minus 4 to the power x minus 1 is equal to 24 then the value of 2x is. तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है 4 to the power x minus 4 to the power क्या है x minus 1 is equal to 24, then the value of 2x पूछा हुआ है। तो पहले इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसको ब्रेक कर लेंगे, 4 to the power x minus 1 को पहले क्या करेंगे, ब्रेक करेंगे अलग अलग पार्ट्स में। Means 4 to the power x minus, यहाँ लिख सकते हैं 4 to the power x into into means multiplied by 4 to the power minus 1 कर सकते हैं बिल्कुल ऐसा हम अलग अलग, इक्वल टू यह हो सकता है 24। अब यहाँ दोनों में से कॉमन ले लेंगे कितना, 4 टू the power x। यदि हम कॉमन लेंगे 4 टू the power x तो यहाँ बचेगा 1 माइनस, यहाँ बचेगा 4 to the power minus 1, और हम 4 to the power minus 1 को लिख सकते हैं one upon one upon four. तो यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे, फोर ये हो जाएगा 1 माइनस, ये हो जाएगा 1 upon four equal to twenty four. It implies यहाँ पे हो जाएगा 4 टू the power x और ये 4 वन जा 4 और माइनस 1 मीन्स मिल जाएगा three upon four equal to twenty four. अब यहाँ से क्या करेंगे, 4 to the power x equal to निकाल लेंगे, ये मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, मिलेगा twenty four into four upon three और ये हो जाएगा थ्री वन जा थ्री एंड थ्री एट जा एंड एट फोर जा थर्टी टू, मीन्स आ गया 4 to the power x equal to thirty two. तो 4 टू the power x को लिखना पड़ेगा हमें two to the power two, two to the power two का पावर एक्स लिख सकते हैं ना, 4 को लिख सकते हैं two to the power two x equal to thirty two को लिख सकते हैं 2 का पावर 5। क्यों? क्योंकि 32 जो है इक्वल होता है two into two into two into two into two, means 5 times यदि 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 32 आ जाता है, means two to the power 5 हो जाएगा। अब हम यहाँ इक्वेट कर सकते हैं, it implies two to the power, यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए टू, टू इंटू एक्स क्या हो जाएगा, two to the power two x equal to, यहाँ मिल जाएगा two to the power five. अब यहाँ देखिए पावर्स को इक्वेट कर दीजिए क्योंकि बेस बराबर है। देखिए यहाँ पे बेस ये 2 है, ये भी बेस क्या है 2 है, दोनों बेस बराबर हैं। It means हम पावर को इक्वेट कर सकते हैं, means two x equal to five हो जाएगा। और यहाँ पे पूछा क्या है, टू एक्स ही तो पूछा है और टू एक्स हमारा आ गया है 5, तो हमारा हो गया ऑप्शन 3 जो है करेक्ट है। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट 14 क्वेश्चन में, find the value of 343 whole to the power minus two by three. तो हमें क्या करना होगा, पहले पहले 343 होल टू the power है माइनस टू अपान थ्री। तो पहले आप 343 का फैक्टराइजेशन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपको इसको क्यूब या स्क्वायर या समथिंग के पावर में लिखना पड़ेगा। तो 7 से ये कट जाएगा, ठीक है, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट एंड सेवन नाइन जा sixty three and seven seven जा फोर्टी नाइन, राइट, सॉरी वन। तो यहाँ पर तीन, थ्री जो है सेवन मिलेंगे और इसको लिख सकते हैं हम सेवन टू दी पावर थ्री, इसको लिख सकते हैं थ्री फोर्टी थ्री को क्या लिख सकते हैं सेवन टू थ्री, और होल टू दी पावर तो ये माइनस टू अपन थ्री तो है ही। यहाँ से थ्री और थ्री क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया और ये मिल जाएगा seven to the power minus two और इसकी वैल्यू को लिख सकते हैं हम one upon seven to the power two means one upon forty nine. तो ये आपका ऑप्शन हो गया, सॉरी ये नहीं है, ये आपका है वन अपान फोर्टी नाइन, ये है आपका ऑप्शन टू करेक्ट। ओके, तो अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। तो यहाँ से आ जाते हैं। अब पूछा है फिफ्टीन क्वेश्चन क्या, if x plus one upon x equal to six then the value of x to the power four plus one upon x to the power four is. तो x plus one upon x equal to six दिया हुआ है पहले पहले, तो पूछा है पावर फोर में क्या होगा। तो देखिए पहले पहले क्या करना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा ये चीज x square plus one upon x square बराबर क्या होता है, ठीक है, तभी आप निकाल सकते हैं ये पावर फोर का, ठीक है। तो पहले यहाँ पर जो दिया हुआ है इसको लिख लेते हैं, x plus one upon x equal to दिया हुआ है सिक्स। तो स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, इसको क्या करते हैं पहले पहले स्क्वायर कर देते हैं बोथ साइड्स में, क्या मिलेगा, इधर भी स्क्वायर कर देंगे इधर भी स्क्वायर कर देंगे। तो अब क्या मिलेगा यहाँ पर, इसका स्क्वायर करने का मतलब क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है और फॉर्मूला आप जानते हैं क्या होता है, a square plus b square means one upon x square, one upon x का होल स्क्वायर करेंगे तो वन अपन एक्स स्क्वायर ही आएगा, और plus plus two into a, two into a means x into b means one upon x is equal to ये सिक्स का स्क्वायर क्या होगा थर्टी सिक्स। अब यहाँ से देखिए एक्स और एक्स कैंसिल आउट हो गया, टू बचा केवल। अब यहाँ से क्या मिल जाएगा, देखिए ध्यान से हमें एक्स स्क्वायर प्लस ये मिल जाएगा one upon x square equal to ये टू जो मिलेगा केवल टू, और ये सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, टू मिलेगा। टू को ट्रांसपोज कर दीजिए राइट हैंड साइड में तो मिल जाएगा आपको thirty six minus two means thirty four, right. अब क्या करेंगे, अब हमें क्या करना है, फिर से इसको स्क्वायर करना पड़ेगा क्योंकि हमें पावर फोर लाना है यहाँ पर ना। तो क्या करेंगे, बोथ साइड्स में अगेन स्क्वायर करने पर, तो यहाँ पर कर देंगे स्क्वायर, यहाँ भी स्क्वायर कर देंगे, यहाँ पे स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा अब x to the power four plus यहाँ मिल जाएगा वन अपन एक्स स्क्वायर का पावर स्क्वायर, फिर plus two a b, two into a means x square into b means one upon x square equal to thirty four का स्क्वायर क्या होता है, तो मल्टीप्लाई कर लीजिए थर्टी फोर से थर्टी फोर में, ये फोर फोर सिक्सटीन का six, one carry over and three four twelve, three four twelve, twelve twelve twenty four and one five twenty five and three three nine, nine and two eleven, one one five six, one one five six. और यहाँ से देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या होगा, कैंसिल आउट हो गया, तो हमें मिल जाएगा x to the power four plus ये मिल जाएगा one upon x to the power four plus two equal to मिल गया वन वन फाइव सिक्स। हमें एक्चुअली क्या निकालना है, इतना ही तो निकालना है। तो टू को क्या करिए, ट्रांसपोज कर दीजिए राइट हैंड साइड में। जब ट्रांसपोज करेंगे तो मिलेगा one one five six minus two means मिल जाएगा one one five four and this is your answer one one five four, option third is correct.
ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं और यहाँ पे क्या बोला है, इफ ए प्लस बी बराबर 10 and a square plus b square is equal to 58, then the value of a cube plus b cube is. तो ए प्लस बी बराबर 10 दे दिया है और इसका square a square plus b square equal 58, तब इसका क्यूब का पूछा हुआ है। तो हम ये जानते हैं कि ए प्लस बी का होल क्यूब का जो फार्मूला होता है वो होता है ऐसे, a cube plus b cube plus three a b in bracket a plus b. ठीक है, ये फॉर्मूला आप जानते हैं आप। तो यहाँ से हमें निकालना बस है इतना, है कि नहीं, यही आपको फाइंड करना है, a cube plus b cube. तो इतना फाइंड करना है तो हमें इसको क्या करना पड़ेगा, लेफ्ट साइड में जाएगा माइनस करना पड़ेगा। मतलब इसको लिख सकते हैं it implies a cube plus b cube equal to लिख सकते हैं ए प्लस बी का whole cube minus three a b a plus b. ठीक है, तो ये हमारा एक फॉर्मूला बन गया और यहाँ पर वैल्यूज पुट करके सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन हमें देखिए यहाँ पर क्या क्या पता है, यहाँ इधर हमें ये निकालना है और इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ निकल जाएगा। ए प्लस बी की वैल्यू पता है यहाँ पर, देखिए ए प्लस बी की वैल्यू क्या पता है, 10 है, तो यहाँ तो रख सकते हैं, यहाँ तो रख सकते हैं 10 का cube minus three times a b नहीं पता, ए बी की वैल्यू कहाँ दिया है, नहीं दिया है, तो इंटू ए बी अभी निकालना पड़ेगा और इंटू ए प्लस बी की वैल्यू यहाँ पर फिर से 10 पता है, इंटू 10 रख सकते हैं, लेकिन ए बी नहीं पता है, ए बी को फाइंड करना पड़ेगा और ए बी को फाइंड करेंगे इस यहाँ से, इस वाले इक्वेशन से। तो हम यहाँ पर फिर से लिख लेते हैं इसको a square plus b square equal to fifty eight. अब यहाँ पर इसको हम लिख लेंगे देखिए इस तरीके से, ये जो दिया हुआ है ना a square plus b square, इसको लिख सकते हैं हम इस तरीके से ए प्लस बी का whole square minus two a b. समझ में आ रहा है कैसे, क्योंकि आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर एक्सपेंड करेंगे तो ये टू ए बी कट जाएगा और फाइनली हमें यही मिल जाएगा। तो हमारा इतना मिल गया। अब यहाँ से हम टू ए बी निकालेंगे 58, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर दिया हुआ है क्या, 10 का स्क्वायर, ए प्लस बी मतलब क्या दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ 10 मिला हुआ है, तो यहाँ लिखेंगे 10 का square minus two a b equal to fifty eight, तो ये हो जाएगा 100 और 100 हो जाएगा तो यहाँ से लिख लेंगे two a b equal to हो जाएगा 100 माइनस फिफ्टी एट। ओके, टू ए बी को मतलब इधर लाइएगा और इसको लाइएगा इधर, तो ये माइनस हो जाएगा 100 में से, तो यहाँ पर मिल जाएगा 100 माइनस फिफ्टी एट, तो ये मिल जाएगा 42। तो ए बी क्या मिल जाएगा, ए बी मिल जाएगा forty two upon two means two one two और ये 21, मतलब ए बी मिल गया 21। और इस 21 की वैल्यू यहाँ यूज करेंगे ये फाइंड करने के लिए, तो यहाँ हो जाएगा 1000 minus three multiplied by twenty one multiplied by ten. अब यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आपको 1000 माइनस थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स और वन जीरो मीन सिक्स हंड्रेड थर्टी। अब माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा 360। यहाँ सॉल्व करेंगे, सॉरी 370 मिलेगा, 370 मिल जाएगा सॉल्व करने पर। मतलब कि ऑप्शन जो आपका है यहाँ पर थर्ड वाला करेक्ट है, ये ऑप्शन करेक्ट है।
तो होप कि आपको ये चारों क्वेश्चंस में मजा आया होगा और समझ में आया होगा। ओके, तो अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए और मेहनत करिए जितना ज़्यादा मेहनत हो सके। ओके, और केवल आपका mathematics ही नहीं है CHS entrance में, बल्कि आपके और भी अदर सब्जेक्ट्स हैं, जैसे हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, सोशल साइंस हो गया, साइंस हो गया, तो इन पर भी ध्यान दीजिए इक्वल फोकस के साथ। ओके, तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए और thank you so much, bye.